मूवी की शुरुआत में हम पृथ्वी पर खड़े एक एलियन को देखते हैं जो अपनी स्पेसशिप से उतरकर एक झरने के पास आता है, जहां पर वो एक अजीब से लिक्विड को पीता है और उसके तुरंत बाद ही उसकी पूरी बॉडी मेल्ट होने लगती है और अंत में वो पानी में घुल जाता है। अब हम उस एलियन की बॉडी के छोटे छोटे पार्टिकल्स देखते हैं जो आज के ह्यूमन बीइंग के डीएनए जैसे होते हैं। इसका मतलब ये सीन इंसानों के जन्म के बारे में बता रहा है। अब कहानी कई हजार साल आगे आ जाती है जहाँ पर हमें एडवांस मानव सभ्यता को दिखाया जाता है और इसी बीच में हम एक साइंटिफिक कंपनी को देखते हैं जिसके रिसर्चर कई सालों से एक पेंटिंग की मिस्ट्री पर लगे हुए हैं। उस पेंटिंग में एक आदमी कुछ सितारों की ओर इशारा करते हुए दिखाया गया है। इस पेंटिंग की मिस्ट्री ये होती है कि ये पेंटिंग दुनिया की कई अलग अलग जगह पर बनी हुई मिलती है। यहाँ पर हैरानी की बात यह है कि ये पेंटिंग बहुत ज्यादा पुरानी है और उस समय लोगों का एक दूसरे से कम्युनिकेट करना पॉसिबल ही नहीं था, तो फिर सेम पेंटिंग दुनिया की अलग अलग जगह पर कैसे हो सकती है? और इस बात पर research करते हुए सभी साइंटिस्ट सोचते हैं कि इस पेंटिंग में बने लोग जिन सितारों की ओर इशारा कर रहे हैं वो उनका प्लेनेट है और शायद उन्होंने ही इंसानों को बनाया है। इसलिए अब वो सभी डिसाइड करते हैं कि हम उस प्लेनेट पर जाएंगे और वहां पर research करेंगे कि क्या सच में इंसानों को किसी ने बनाया है। ये दो हजार नवासी का टाइम होता है और इंसान टेक्नोलॉजी में काफी विकसित हो चुके हैं। अब ये कंपनी अपने सत्रह लोगों का एक ग्रुप बनाती है और वो सभी Prometheus स्पेसशिप को लेकर उस प्लेनेट्स की ओर निकल जाते हैं। सभी मेंबर अट्ठाईस महीनों के लिए स्लीपिंग चैम्बर में सो जाते हैं ताकि इस लंबी यात्रा में उनकी उम्र ना बढ़े। अब यहाँ पर डेविड नाम का एक रोबोट होता है जो कि फिलहाल इस सफर में स्पेसशिप को कंट्रोल कर रहा है। अब Prometheus अपनी मंजिल के काफी निकट आ जाता है, इसलिए डेविड उन सभी को स्लीपिंग चैम्बर से जगा देता है। जगने के बाद वो सभी देखते हैं कि वो एलियन प्लेनेट बिल्कुल सुनसान होता है, मगर तभी उन्हें दो पहाड़ियों के बीच बना एक सीधा रास्ता दिखाई देता है। इसलिए एक साइंटिस्ट कहता है कि नेचर कभी भी सीधे रास्ते नहीं बनाती, इसका मतलब यहाँ पर उन्हें जरूर कुछ मिल सकता है। वो अपना स्पेसशिप वहीं पर लैंड करते हैं, तब उन्हें सामने ही एक बड़ी सी स्ट्रक्चर दिखाई देती है जिसे देखकर साफ पता लगता है कि ये प्राकृतिक घटना से बनी हुई चीज तो नहीं है। इसलिए अब वो डिसाइड करते हैं कि हम अपनी टीम के साथ जाकर वहां पर research करेंगे, मगर पायलट कहता है कि अब रात होने वाली है, इसलिए हम अगली सुबह मिशन को स्टार्ट करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन कुछ साइंटिस्टों को ज्यादा ही एक्साइटमेंट होता है, इसलिए वो उसी वक्त तैयारी के साथ वहां से निकल जाते हैं। उस प्लेनेट का एनवायरनमेंट पृथ्वी जैसा ही होता है, मगर वहां पर सीओ टू की मात्रा थोड़ी ज्यादा होती है, इसलिए उन्हें जिंदा रहने के लिए स्पेस सूट पहनना पड़ता है। अब वो लोग उस गुफा में जाकर सबसे पहले अपने स्कैनर छोड़ते हैं ताकि उस पूरी स्ट्रक्चर का मैप उन्हें पता चल सके, और ये सब उनकी टीम के कुछ मेंबर्स स्पेसशिप में बैठकर कंट्रोल कर रहे थे। अब आगे जाकर उन्हें गुफा की दीवारों में से पानी टपकता हुआ दिखाई देता है और ये देखकर चार्ली नाम का एक मेंबर अपने हेलमेट को उतार देता है। हालांकि सब उसे मना करते हैं, लेकिन वो उस वातावरण में आसानी से सांस ले रहा था और इसलिए अब सारे क्रू अपने हेलमेट उतार देते हैं। आगे जाकर उन्हें दीवार पर कुछ साइन मिलते हैं और उसी दीवार पर कुछ चिपचिपा सा मटेरियल होता है। डेविड उस दीवार पर रैंडमली कुछ लाइन बनाता है जिसकी वजह से वहां पर कुछ एक्सरे वीडियो फुटेज दिखने लगते हैं, जिन्हें देखकर सभी क्रू डर जाते हैं। उन फुटेज में कुछ लोग किसी चीज से डरकर भाग रहे होते हैं। तभी उनमें से एक आदमी वहीं पर नीचे गिर जाता है और उसी वक्त दरवाजा बंद होने की वजह से उसका सर कट जाता है। अब सभी क्रू उस वीडियो फुटेज के अकॉर्डिंग उस जगह पर जाते हैं जहां पर असल में उन्हें एक मरा हुआ आदमी मिलता है। दरअसल ये वीडियो यहाँ की एक एडवांस सीसीटीवी फुटेज होती है जो आज से हजारों सालों पहले हुई घटना को रिप्रेजेंट कर रही है। अब वहां पर अभी तक एक इनविजिबल डोर होता है जिसकी वजह से वो सभी उस आदमी की बॉडी तक नहीं पहुंच पा रहे थे, लेकिन डेविड फिर से अपनी टेक्निक की मदद से उस दरवाजे को खोल देता है। अब वो सभी अंदर जाते हैं जहां पर उन्हें बहुत सारी मूर्तियां मिलती हैं और उन्हीं में से एक मूर्ति अचानक से पिघलने लगती है। इसलिए मिसेल कहते हैं कि हमें यहाँ से वापस चले जाना चाहिए। उसी वक्त डेविड को वहां पर बहुत सारे कैन नजर आते हैं और उन्हीं में से एक कैन में से कुछ ब्लैक मटेरियल बाहर निकल रहा था और डेविड कहता है कि यहाँ पर एक नई जीवित प्रजाति का निर्माण किया जा रहा है, जैसे आज से हजारों सालों पहले मानव प्रजाति को बनाया गया था। अब उन सभी को स्पेसशिप से एक वार्निंग मिलती है कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है, इसलिए उन सभी को पंद्रह मिनट के अंदर अंदर वापस स्पेसशिप तक पहुंचना होगा। सभी लोग वहां से निकलने लगते हैं। उस वक्त डेविड वहां से एक कैन अपने साथ ले लेता है और ये बात किसी को भी पता नहीं चलती है। अब तूफान वहां पर आ चुका था जिसकी वजह से उन्हें स्पेसशिप तक पहुंचने में काफी मुश्किल होने लगती है, लेकिन किसी तरह वो शिप में पहुंच जाते हैं। मगर तब वो नोटिस करते हैं कि उनकी टीम के दो साथी साथ में नहीं है। दरअसल वो उस गुफा में किसी दूसरी जगह पर चले गए थे जिसकी वजह से वो वहां पर रास्ता भटक चुके हैं। इसलिए शिप का पायलट डिसाइड करता है कि हम रात भर यहीं पर रुकते हैं और सुबह जब तूफान खत्म हो जाएगा उस वक्त हम उन्हें लेकर यहाँ से निकल जाएंगे और उन दोनों को रात भर गुफा में रहने के लिए भी कहते हैं। अब हम डेविड को देखते हैं जो कि उस कैन को खोलता है जो उसी गुफा में मिला था। उसमें उसे तीन ट्यूब मिलती है जिनमें डीएनए होता है। इसलिए डेविड उस डीएनए का टेस्ट करने के लिए चार्ली को धोखे से वो डीएनए दे देता है ताकि वो पता कर सके कि इस डीएनए का ह्यूमन बॉडी पर क्या इफेक्ट पड़ता है। अब दूसरी ओर मिशेल और डॉक्टर सोन उस एलियन खोपड़ी पर एक्सपेरिमेंट शुरू करते हैं जो उन्हें गुफा के अंदर मिली थी। वो किसी तरह उसमें जान डालने की कोशिश करते हैं और इसमें कामयाब भी हो जाते हैं, मगर अचानक से वो खोपड़ी फट जाती है। तब वो उसका डीएनए चेक करते हैं तो शॉक्ड रह जाते हैं क्योंकि उस खोपड़ी का डीएनए ह्यूमन डीएनए से मैच कर रहा था। इसलिए डॉक्टर सोन कहती हैं कि ये वही लोग हैं जिन्होंने हमें बनाया है। अब रात में चार्ली और मिशेल एक दूसरे से इंटीमेट होते हैं। अब दूसरी ओर हम उन दो लोगों को देखते हैं जो उस गुफा में फंसे हुए थे। वहां पर उनका सामना एक सांप से होता है जो कोई नॉर्मल सांप नहीं होता, बल्कि उसी ह्यूमन डीएनए से बना एक बड़ा सा सांप होता है और वो उन दोनों को मार देता है। अगली सुबह कुछ टीम मेंबर्स गुफा में जाते हैं जहां पर उन्हें मरा हुआ देखकर शॉक्ड रह जाते हैं। अब उन्हें पता चलता है कि जो स्कैनर उन्होंने गुफा में छोड़े थे वो किसी जगह पर रुके हुए हैं और वहां पर जाने पर उन्हें एक दरवाजा मिलता है। हर बार की तरह इस बार भी डेविड उस दरवाजे को खोल देता है और वो अकेला ही अंदर जाकर देखता है तो वहां पर बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी का एक रूम होता है। अब डेविड कुछ बटन्स को प्रेस करता है जिसकी वजह से वहां पर फिर से एक थ्री वीडियो चलता है जिसमें एक एलियन एक चेयर पर आकर बैठता है और उसी वक्त वहां पर पूरे यूनिवर्स का एक थ्री मैप क्रिएट होता है। डेविड देखता है कि वो एलियन पूरे यूनिवर्स में से पृथ्वी को मार्क करता है और इसके बाद ये वीडियो वहीं पर एंड हो जाती है। तब डेविड को वहां पर स्लीपिंग चैम्बर मिलता है जिसमें एक एलियन अभी भी सो रहा था। अब दूसरी ओर चार्ली की तबीयत बहुत खराब होने लगती है क्योंकि डेविड ने उसे वो डीएनए दिया था और उसकी वजह से उसकी बॉडी में इंफेक्शन हो चुका है। अब मिसेल सभी को वापस शिप पर चलने का ऑर्डर देती है और शिप में भी मैसेज भेजती है कि उसका बैक डोर खोला जाए क्योंकि उन्हें एक इमरजेंसी है। तब शिप का डोर तो खोला जाता है मगर डॉक्टर सोन चार्ली को शिप में लाने से मना करती है, क्योंकि वो किस चीज से इन्फेक्टेड है अभी तक उन्हें इस चीज के बारे में कोई भी आइडिया नहीं है, इसलिए हो सकता है कि चार्ली को शिप में लाना एक बहुत बड़ा खतरा हो। अब डॉक्टर सोन चार्ली को मारना चाहती है, लेकिन बाकी सभी लोग उसे ऐसा करने से मना करते हैं। तब चार्ली खुद ही सभी को पीछे हटने को कहकर डॉक्टर सोन से खुद को मारने के लिए कहता है, क्योंकि वो खुद भी किसी के लिए खतरा नहीं बनना चाहता है। इसलिए डॉक्टर सोन अब चार्ली को आग लगा देती है। अपने लवर को इस तरह जलता देख मिसेल बेहोश हो जाती है। जब उसे होश आता है तो वो अपने आप को डेविड के पास में पाती है, जो उसका मेडिकल चेकअप कर रहा था, और मिसेल को बताता है कि वो तीन महीने से प्रेग्नेंट है। ये सुनकर मिसेल हैरान हो जाती है, क्योंकि पिछले अट्ठाईस महीनों से लगातार वो स्लीपिंग चैम्बर में थी, तब वो तीन महीनों से प्रेग्नेंट कैसे हो सकती है। डेविड उसे बताता है कि ये बच्चा कोई नॉर्मल बेबी नहीं है, हालांकि उसके डीएनए ह्यूमन जैसे ही है। दरअसल एक दिन पहले ही चार्ली और मिसेल ने इंटरकोर्स किया था और डेविड ने चार्ली को पहले ही वो एलियन डीएनए दे दिया था, जिसकी वजह से मिसेल उस एलियन डीएनए से प्रेग्नेंट हो जाती है। अब वो दोनों बातें कर ही रहे होते हैं तभी मिसेल को बहुत ज्यादा पेन होने लगता है, इसलिए डेविड उसे इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर देता है। होश आने पर मिसेल देखती है कि सभी टीम मेंबर्स मिलकर उसे स्लीपिंग चैम्बर में डाल रहे हैं, इसलिए वो उन सबको धक्का देकर एक दूसरे रूम में चली जाती है, जहां पर ऑटोमेटिक सर्जरी मशीन होती है। मिसेल उसमें लेटकर कमांड देती है कि उसके पेट का ऑपरेशन किया जाए। तब हम देखते हैं कि उसके पेट से एक ऑक्टोपस जैसा जीव निकलता है जो बहुत ज्यादा खतरनाक होता है। मिसेल वहां से निकलकर बाकी टीम मेंबर्स के पास जाती है, जहां पर वो एक ओल्ड मैन को देखती है। वो ओल्ड मैन डॉक्टर सोन का फादर होता है, जो कि कई सालों से एक स्लीपिंग चैम्बर में था और इस ग्रह पर research के लिए आना उसी का प्रोजेक्ट था, क्योंकि वो आदमी अमर होना चाहता है। इसलिए चार्ली और डॉक्टर सोन ने उसे कहा था कि हम जब उन एलियंस को ढूंढ लेंगे जिन्होंने हमें बनाया है, तब हम फिर से आपको जवान बनाकर अमर कर पाएंगे। तब मिसेल कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है, क्योंकि वो सभी एलियंस मारे जा चुके हैं। तब डेविड कहता है कि उनमें से एक अभी भी जिंदा है और वो गुफा में बने स्लीपिंग चैम्बर में सो रहा है, इसलिए सभी लोग वहां पर जाने की तैयारी करते हैं। उसी समय मिसेल के पास जाने का आता है और उसे बताता है कि ये वो लोग नहीं है जिन्होंने हमें बनाया है, बल्कि यहाँ पर वो एक नई प्रजाति को बनाने का काम कर रहे थे और ये एलियन प्रजाति बहुत ही ज्यादा पावरफुल और खतरनाक थी, जिसने उन्हीं लोगों को खत्म कर दिया और जो कैन हमें गुफा में मिले हैं वो उसी एलियन प्रजाति का डीएनए है, इसलिए हमें इस मिशन को यहीं पर रोककर वापस निकल जाना चाहिए। मगर मिसेल कहती है कि उनमें से एक अभी जिंदा है और हमारी टीम उसे जगाने जा रही है। अब स्कैनर की मदद से उन्हें गुफा का पूरा मैप मिल जाता है। तब उन्हें पता चलता है कि वो कोई गुफा नहीं बल्कि पूरा स्पेसशिप है। अब दूसरी ओर उनकी टीम गुफा में जाती है, जहां पर डेविड बताता है कि ये लोग इस स्पेसशिप को लेकर पृथ्वी पर जाने वाले थे, मगर किसी प्रॉब्लम की वजह से वो यहाँ से निकलने में असफल हो गए थे। अब बाकी लोग पूछते हैं कि वो पृथ्वी पर क्यों जा रहे थे। तब डेविड बताता है कि वो लोग नई प्रजाति बनाने से पहले मानव प्रजाति को खत्म करना चाहते थे। अब वो सभी उस स्लीपिंग चैम्बर में सो रहे एलियन को जगा देते हैं और डेविड को उससे बात करने को कहते हैं, क्योंकि वो एक रोबोट है, इसलिए वो किसी भी लैंग्वेज को आसानी से समझ सकता है। मगर वो एलियन जगते ही सबसे पहले डेविड की गर्दन तोड़ देता है और बाकी सभी को भी मार देता है, मगर मिसाइल वहां से भाग जाती है। अब वो एलियन अपनी स्पेसशिप को चालू करता है और उसे टेक ऑफ करना शुरू कर देता है। मिसाइल भागते हुए किसी तरह वहां से बच निकलती है और अपने शिप को ऑर्डर देती है कि वो इस एलियन शिप को टेक ऑफ करने से रोके। मगर शिप का पायलट कहता है कि हमें इस शिप से कोई लेना देना नहीं है।
बल्कि हमें तो यहाँ से निकल जाना चाहिए। तब मिसेल कहते हैं कि ये शिप हमारी पृथ्वी को तबाह करने जा रहा है, इसलिए हमें इसे किसी भी हालत में रोकना होगा। अब शिप का पायलट टेक ऑफ करता है और अपनी शिप को उस एलियन शिप से टकराकर डिस्ट्रॉय कर देता है। इस हादसे में सभी लोग मारे जाते हैं, बचती हैं तो केवल मिसेल। अब मिसेल अपने तबाह हो चुके शिप के अंदर जाती है ताकि वो जिंदा रहने का कुछ जरूरी सामान ला सके। उस समय उसे शिप से अजीब तरह की आवाजें सुनाई देती हैं। जब वो उन्हें फॉलो करते हुए वहां तक जाती है तो वो देखती है कि उस सर्जरी चैम्बर में एक बड़ा सा क्रीचर है जिसको मिसेल ने जन्म दिया था। तभी वहीं पर पड़ा डेविड कहता है कि तुम यहाँ से चली जाओ, वो एलियन बहुत जल्द तुम्हें मार देंगे। तभी वहां पर वो एलियन आ जाता है जो मिसेल पर अटैक कर देता है। उसी वक्त मिसेल उस चैम्बर को अनलॉक कर देती है जिससे वो क्रीचर उस एलियन को मार देता है और मिसेल मौका पाकर वहां से भाग जाती है। अब वो पूरी तरह से हार चुकी थी क्योंकि उसे इस ग्रह से निकलने का कोई रास्ता नहीं दिख रहा था। तभी वायरलेस पर उसे डेविड का मैसेज मिलता है जो उससे हेल्प मांगता है। तब मिसेल कहते हैं कि तुम्हारी हेल्प करने पर मुझे क्या मिलेगा। तब डेविड कहता है कि इस प्लेनेट पर बहुत सारी स्पेसशिप हैं और मैं उन्हें चलाना जानता हूँ, जिसकी मदद से मैं तुम्हें पृथ्वी तक वापस पहुंचा सकता हूँ। लेकिन मिसाइल कहती है कि मुझे पृथ्वी पर वापस नहीं जाना, बल्कि वहां पर जाना चाहती हूँ जहां से ये एलियन आए हैं। तब डेविड कहता है कि मैं तुम्हें वहां पर पहुंचा सकता हूँ, मगर तुम वहां पर क्यों जाना चाहती हो। तब वो कहती है कि मैं ये जानना चाहती हूँ कि जिन्होंने हमें बनाया है वो हमें क्यों मारना चाहते हैं। अब मिसाइल डेविड के सर और उसकी बॉडी को एक बैग में रखती है और वो दोनों एक स्पेसशिप को लेकर उस एलियन ग्रह की ओर निकल जाते हैं। और आखिर में हम एक बहुत ही खतरनाक क्रीचर को देखते हैं जो उस मरे हुए एलियन की बॉडी से निकलता है। इसी के साथ ही मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। इस कहानी को कंटिन्यू किया गया है इसके नेक्स्ट पार्ट में। अगर आप उसका भी एक सेपरेट वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में यस लिखे, और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। बाकी मैं मिलूंगा आपसे किसी नए दिन नई कहानी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.